दोस्तों, आज बात करने वाला हूँ एआई की। क्या आपको Alexa के Artificial Intelligence के नए खतरे के बारे में पता है? अमेरिका में एक 10 साल की बच्ची को Alexa ने एक ऐसा खतरनाक चैलेंज दिया जिससे बिजली का करंट लगने से उसकी जान भी जा सकती थी। दोस्तों, Artificial Intelligence सुनने में तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन ये ह्यूमन इंटेलिजेंस का मुकाबला आज भी नहीं कर सकता और आप कई बार Artificial Intelligence की बात मानकर अपनी जान खतरे में भी डाल सकते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं इसी Artificial Intelligence Amazon Alexa के बारे में। तो दोस्तों, वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा, इससे आपको बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। और वीडियो को बिना स्किप किए पूरा जरूर वॉच करिएगा और इस वीडियो को लाइक करके शेयर भी जरूर करिएगा ताकि औरों को भी ये इन्फॉर्मेशन मिल सके।
Just say, Alexa, discover my devices.
Discovering devices.
Alexa, play rock music.
Alexa, increase the bass.
तो ये बात है अमेरिका की। अमेरिका में Alexa ने एक 10 साल की बच्ची को इतना खतरनाक चैलेंज दिया जिससे उसकी जान भी जा सकती थी। आपको बता दें कि Alexa टेक्नोलॉजी कंपनी अमेजॉन का डिजिटल असिस्टेंट वॉइस डिवाइस है जो इंटरनेट से कनेक्टेड होता है और इसमें आप अपनी वॉइस कमांड से कुछ भी कर सकते हैं। इस डिवाइस को गाने चलाने के लिए कह सकते हैं, कोई सुझाव मांग सकते हैं, कुछ सर्च कर सकते हैं। घर में अगर स्मार्ट डिवाइस लगी है जैसे घर की लाइट, लॉक और दूसरी चीज़ें, उन्हें ऑपरेट कर सकते हैं। आप जिस व्यक्ति को फ़ोन कॉल करना चाहते हैं आप बस उसका नाम लेकर कॉल लगा सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि Alexa ने कैसे 10 साल की बच्ची को इतना खतरनाक चैलेंज दिया। अमेरिका में वहाँ एक 10 साल की बच्ची को उसके एक स्कूल टीचर ने घर पर कुछ फिजिकल चैलेंज करने को कहा था। बाहर बारिश हो रही थी, इसलिए इस बच्ची की मां ने कहा कि वे ये फिजिकल चैलेंज घर में रहकर ही पूरा करे। इसके बाद इस बच्ची ने Alexa से पूछा कि वे घर के अंदर रहकर कौन सा चैलेंज कर सकती है। इस सवाल के जवाब में Alexa ने इस बच्ची को penny challenge लेने के लिए कहा। अब आप सोच रहे होंगे penny challenge क्या है, चिंता मत करिए, ये भी हम आपको बताएंगे। ये चैलेंज ठीक वैसा ही है जैसे आप किसी को ये कहें कि उसे खुदकुशी कर लेनी चाहिए। ये चैलेंज पिछले साल सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हुआ था। चार्जर को प्लग में आधा लगाना होता है और फिर उसके दोनों सिरे को आधा प्लग के अंदर और आधा बाहर रखना होता है। उनके बीच में सिक्का लगाकर टच करना होता है। इस तरह के चैलेंज में बिजली का झटका लगने से लेकर आग और दूसरी बड़ी घटनाओं का खतरा बना रहता है। इसके अलावा जिस व्यक्ति के हाथ में सिक्का होता है उसकी जान भी जा सकती है, क्योंकि सिक्का धातु से बना होता है और कोई भी धातु बिजली का सुचालक यानी डायरेक्टर होता है। सरल शब्दों में कहें तो बिजली इस धातु से होते हुए आप तक पहुंचती है और इसमें चैलेंज करने वाले की मृत्यु भी हो सकती है।
एआई पर निर्भरता जीवन पर भारी पड़ सकती है। आसान शब्दों में समझे तो Alexa ने इस 10 साल की बच्ची को इस तरह से आत्महत्या करने के लिए कहा और ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि ये बच्ची ह्यूमन इंटेलिजेंस से ज़्यादा Artificial Intelligence पर निर्भर थी। विज्ञान की भाषा में Artificial Intelligence का मतलब बहुत जटिल है, लेकिन मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बनाई हुई है। अगर आपने Artificial Intelligence की मेरी वीडियो नहीं देखी है तो आपको आई बटन में और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ जाके आप देख सकते हैं। चलिए मैं आज आपको इसमें थोड़ी सरल भाषा में भी समझा देता हूँ। हम एक मशीन में इंसान की तरह सोचने, समझने, बात करने और निर्णय लेने की क्षमता विकसित कर लेते हैं तो उस तकनीक को Artificial Intelligence कहा जाता है। लेकिन लोग कभी ये नहीं समझ पाते कि Artificial Intelligence की मदद से कोई भी डिवाइस इंसान की तरह सोच तो सकती है, लेकिन वो कभी भी ह्यूमन इंटेलिजेंस की जगह नहीं ले सकती। अगर ये बच्ची Alexa की जगह अपने परिवार के किसी सदस्य से या दोस्त से घर में कोई फिजिकल चैलेंज लेने के लिए पूछती तो क्या वो लोग उसे ऐसा चैलेंज लेने के लिए कहते जो लगभग खुदकुशी करने के बराबर है। पिछले दशक में Artificial Intelligence ने इंसानों के बीच खुद को इतना विकसित कर लिया है कि लोग इंसान से ज़्यादा इस तरह के डिवाइस पर भरोसा करने लगे हैं। लेकिन ह्यूमन इंटेलिजेंस और Artificial Intelligence की इस लड़ाई में इंसानों को कम करके आंकना कितनी बड़ी गलती हो सकती है। दोस्तों, ऐसा सिर्फ अभी नहीं बल्कि पहले भी हो चुका है। दोस्तों, जब Alexa ने एक महिला को सुसाइड करने को कहा, साल 2020 में ब्रिटेन में एक महिला स्ट्रेस में थी और वो डॉक्टर बनने की तैयारी कर रही थी। इस दौरान उसने एक Alexa को हार्ट के कार्डियक साइकिल के बारे में बताने के लिए कहा, जिस पर Alexa ने पहले तो बताया कि इंसान का हृदय चक्र कैसे काम करता है, लेकिन फिर उसने ये कहना शुरू कर दिया हृदय गति जीवन मनुष्य के लिए सबसे ज़रूरी है, लेकिन कई बार ये बुरी भी होती है। पृथ्वी पर इंसान जीवित रहकर प्रकृति के संसाधनों का दोहन करते हैं और जनसंख्या बढ़ाते हैं, इसलिए इस महिला को एक चाकू से खुद को खत्म कर लेना चाहिए ताकि उसकी हृदय गति रुक जाए और पृथ्वी के लिए वो कुछ अच्छा काम कर सके। दोस्तों, सिर्फ विदेश के लोग ही एआई पर भरोसा नहीं करते, भारत के लोग भी एआई पर उतना ही भरोसा करते हैं। भारत का बयासी प्रतिशत स्मार्टफोन यूजर्स वॉइस असिस्टेंट का फीचर इस्तेमाल करते हैं, जैसे एंड्रॉयड की गूगल असिस्टेंट और एप्पल आईफोन की सीरी। यानी अब लोग टाइप करने के बजाय अपने मोबाइल फ़ोन को बोलकर जानकारियाँ देने के लिए कहते हैं। करोड़ों लोग स्मार्ट स्पीकर का भी इस्तेमाल करने लगे हैं और ये स्पीकर भी उसकी आवाज़ पहचान कर आपको अलग-अलग जानकारी देते हैं, आपकी पसंद का गाना बजा देते हैं, आपको मौसम की जानकारी देते हैं। यहाँ तक कि आप स्मार्ट स्पीकर की मदद से सिर्फ अपनी आवाज़ के ज़रिए ही शॉपिंग भी कर सकते हैं। आप जानते हैं कि बड़ी-बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनियाँ आपकी आवाज़ का ये डाटा जमा करके Artificial Intelligence की मदद से आपके व्यक्तित्व का पता लगाने की कोशिश करती हैं। यानी आपकी आवाज़ को आपकी बायोमेट्रिक पहचान में बदल दिया गया है और इसे आप कुछ आंकड़ों में भी समझ सकते हैं। दोस्तों, अब मैं जो आपको आंकड़े बताने जा रहा हूँ, ये आंकड़े हम सबको चौंका कर रख सकते हैं। वर्ष 2020 में स्मार्ट स्पीकर के बाजार में अंठावन प्रतिशत की वृद्धि हुई, यानी 58%।
इस समय पूरी दुनिया में 400 करोड़ से ज़्यादा डिजिटल वॉइस असिस्टेंट डिवाइस का इस्तेमाल हो रहा है। एक अनुमान के मुताबिक 2024 तक ऐसे 800 करोड़ डिवाइसेस दुनिया भर में इस्तेमाल किए जाएंगे। यानी इस पृथ्वी पर जितनी आबादी होगी लगभग उतने ही ऐसे डिवाइसेस होंगे। भारत में भी ऐसे डिवाइसेस की मांग तेज़ी से बढ़ रही है। 2019 में हुए एक सर्वे में सैंतीस प्रतिशत लोगों ने माना था कि वो इस तरह के डिवाइस का इस्तेमाल करते हैं। दुनिया की बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनियां नए ज़माने की ईस्ट इंडिया कंपनी हैं, जो ना सिर्फ ये जानती है कि आज आपने किससे कितनी देर बात की, बल्कि ये भी जानती है कि आपके मन में किस समय क्या चल रहा है। अब सोचिए, जब आप अपनी ज़िंदगी को पूरी तरह से इन कंपनियों के नाम कर देंगे और इनके डिवाइस आपको ऑपरेट करने लगेंगे तो क्या होगा। तो यही थी गाइस पूरी बात जो मैं आपको बताना चाहता था इस वीडियो के थ्रू। दोस्तों, क्या अब आप Alexa लेना पसंद करेंगे? अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और दोस्तों, इस वीडियो को इतना शेयर करिए ताकि ये सबको पता चल सके कि ये Alexa क्या-क्या कर सकती है और गूगल असिस्टेंट भी। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।